Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC का 2018 वाला जो वीडियो का री एग्ज़ाम था वो आपका 26 और 27 जून को परसों और कल जो है चार पालियों में ये संपन्न हो चुका है। 26 तारीख को दो पालियों में आपका एग्ज़ाम था और 27 को भी दो पालियों में आपका जो एग्ज़ाम था वो अब संपन्न हो चुका है। और इसमें लगभग 14 लाख जो बच्चे हैं वो फॉर्म भरे हुए थे, लेकिन परीक्षा बहुत ही कम बच्चों ने दी है क्योंकि बहुत सारे इशू थे। बहुत सारे जो बच्चे थे वो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं निकाल पा रहे थे, या बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जो कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो चुके हैं, या बहुत से ऐसे बच्चे थे जिन्होंने तैयारी छोड़ दी है। तो इसके बहुत सारे रीज़न थे। तो लगभग जो आंकड़ा निकल के आया है वो 36% बच्चे जो हैं वो सिर्फ इस परीक्षा को जो है वो दिए हैं। और काफ़ी कम भीड़ भी दिखाई दे रही थी, जिस भी सेंटर में देखो तो भीड़ भी काफ़ी कम थी। तो हम यहाँ पर वीडियो 2018 वाले का पेपर का एनालिसिस करने वाले हैं कि आखिर जो पेपर है वो कैसा आया है, क्या जो 2018 में पेपर था सेम वैसा ही पेपर था और या फिर पेपर में कुछ अंतर था, और इसकी जो कट ऑफ है उसमें क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या 2018 में जो कट ऑफ गई थी वही कट ऑफ आपको इस बार भी देखने को मिलेगी, और किस शिफ्ट का पेपर जो है कठिन था और किसका आसान था, नॉर्मलाइजेशन अगर होगा तो किस शिफ्ट को जो है ज़्यादा फ़ायदा होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने वाले। और आप कितने प्रश्न करके आए हैं और आपके कितने बन रहे हैं ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें। अभी तक जितने बच्चों से बात पता चली है और जितने भी आंकड़े आए हैं उसके अकॉर्डिंग जो एनालिसिस किया गया है वो यहाँ पर आपको जो है बताया जा रहा है। तो सबसे पहले अगर पेपर की बात करें कि ओवरऑल अगर चारों शिफ्टों की बात की जाए कि पेपर का लेवल कैसा था, तो अगर चारों शिफ्टों की बात की जाए तो पेपर मतलब चारों लेवल में एक समान रखा था। बाकी आपको भी पता है कि चार शिफ्ट हैं तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा ही, और कोई बच्चा होगा हो सकता है उसको पहली शिफ्ट का आसान लग रहा हो, दूसरी का कठिन लग रहा हो, हो सकता है उसको दूसरी का कठिन आसान लगे और पहली का, तो वो अलग-अलग बच्चों पे अलग-अलग चीज़ें डिपेंड करती हैं। लेकिन अगर ओवरऑल पेपर की बात की जाए तो ओवरऑल जो आपका पेपर रहा है वो जो है मॉडरेट लेवल का रहा है। कोई भी ये नहीं कह सकता है कि पेपर बहुत ईजी था या बहुत हार्ड था। हिंदी आपकी तीन सब्जेक्ट थे, हिंदी, रीजनिंग और आपकी जो जीएस थी। तो हिंदी कह सकते हैं थोड़ा सा आसान थी, लेकिन उतनी भी आसान नहीं थी कि आप आसानी से कर लें, है ना। तो आसान थी, बच्चों ने अच्छा अटैम्प्ट किया है और हिंदी ले बेल्ट के बच्चे हैं तो आसानी से हिंदी कर ही लेते हैं, तो हिंदी कह सकते हैं आसान थी। लेकिन इसके अलावा जो आपका रीजनिंग था वो बहुत टाइम टेकन क्वेश्चन उसमें पूछे गए थे, बहुत लेंदी क्वेश्चन थे। और जो आपका जीएस था वो भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, उसमें करंट के क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से पूछे गए थे, है ना। कोई ये नहीं कहेगा कि हाँ बहुत आसान जीएस पूछा गया था, करंट के क्वेश्चन बहुत बेहतरीन पूछे गए थे। और जो जीएस था जिसमें आपका ज्योग्राफी और हिस्ट्री वगैरह, पॉलिटी वगैरह, ये भी थोड़ा ठीक-ठाक लेवल का पूछा गया था। तो ओवरऑल अगर पेपर देखा जाए तो मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट लेवल कह सकते हैं, हिंदी को छोड़ दिया जाए तो हिंदी आपकी थोड़ा सा आसान लेवल में रही है। बाकी तो जो है लेंदी क्वेश्चन ज़्यादा रहे हैं रीजनिंग में और काफ़ी टाइम लगा है बच्चों को रीजनिंग के जो क्वेश्चन है सॉल्व करने में।
तो इस वजह से ओवरऑल पेपर जो है वो डिफ़िकल्ट हो गया है। और अब यहाँ पर बात की जाए कि किस बच्चे को जो है नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा, पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट या 27 की पहली या दूसरी शिफ्ट। तो देखिए अगर पेपर की बात की जाए कि किस शिफ्ट का पेपर जो है कठिन था या हार्ड था, तो अभी तक जो पता चला है वो 26 तारीख की पहली शिफ्ट जो है वो कहेंगे कि इन चारों में सबसे आसान थी। इसके बाद दूसरे नंबर पे 27 की पहली शिफ्ट आसान थी। इसके बाद 26 का जो दूसरा शिफ्ट था और 27 का दूसरा शिफ्ट था वो दोनों डिफ़िकल्ट थे। और 27 की दूसरी जो शिफ्ट थी, सेकंड शिफ्ट, वो कह सकते हैं कि सबसे डिफ़िकल्ट था, यानी कि सबसे आसान 26 का पहला शिफ्ट था और सबसे डिफ़िकल्ट जो है लास्ट वाला, यानी कि 27 का जो सेकंड शिफ्ट था। बाकी नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा आप देख लेंगे कि 27 तारीख को जो सेकंड शिफ्ट वाले हैं उनको थोड़ा सा मिल सकता है, यही कि डिफ़िकल्टी लेवल को देखकर। और 26 तारीख की सेकंड शिफ्ट यानी कि से-, दोनों सेकंड शिफ्ट वालों को इसका जो फ़ायदा है नॉर्मलाइजेशन का वो हो सकता है 2-3 नंबर का मिले, ज़्यादा भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ओवरऑल पेपर ठीक-ठाक लेवल का था, बराबर था, बाकी थोड़ा बहुत अंतर ही होता है। और अगर यहाँ पर बात की जाए कि अब कट ऑफ कितनी जा सकती है, क्या पिछली बार जितनी जाएगी या कम जाएगी, वो सारी चीज़ें आपको पता है कि किस पे डिपेंड करती हैं, वैकेंसीज़ पे डिपेंड करती हैं, कितने बच्चे इसमें वो भाग ले रहे हैं उन पे डिपेंड करती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पेपर का लेवल क्या था। तो ओवरऑल जो पेपर का एनालिसिस किया गया है उसके अकॉर्डिंग जो कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है वो आपको यहाँ पर बताई जा रही है। तो देखिए इसमें नेगेटिव मार्किंग भी अच्छी खासी थी, आपको पता है 50% की वन बाई टू की जो नेगेटिव मार्किंग है वो थी। तो इसमें अगर जिसने रिस्क लिया है और अच्छा तुक्का उसका बैठ गया तो सही है, वरना गलत हो रहा है तो बहुत ज़्यादा इसमें जो घाटा है वो भी हो सकता है। तो देखिए अगर बात की जाए कि कट ऑफ कितनी है जो है इस बार जा सकती है, तो जर्नल की जो है 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर क्वेश्चन की बात हो रही है, नंबर करेंगे तो 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो जर्नल और ओबीसी इन दोनों की जो कट ऑफ है वो लगभग सेम रह सकती है, 100 क्वेश्चन की बात हो रही है यहाँ पर। इसमें आप प्लस माइनस टू कर सकते हैं या प्लस माइनस थ्री कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होगी। तो जनरल और ओबीसी इन दोनों की कट ऑफ 100 क्वेश्चन के समथिंग है। आपके कट पीट के अगर 100 के आसपास बन रहे हैं तो आप उम्मीद लगा सकते हैं कि आपका जो है सिलेक्शन जो है फाइनल सिलेक्शन वो हो सकता है। इसके बाद अगर बात की जाए एससी और एसटी की, तो एससी और एसटी की जो कट ऑफ है वो एससी की 95 क्वेश्चन और एसटी की जो कट ऑफ है, एसटी की जो कट ऑफ है वो आपकी 92 क्वेश्चन और फीमेल की कट ऑफ आपकी 97 क्वेश्चन के समथिंग जो है वो रह सकती है। तो ये यहाँ पर आपको कट ऑफ बता दी है कि जनरल की जो कट ऑफ है एनालिसिस किया गया है वो 100 क्वेश्चन, एससी की 95 क्वेश्चन और एसटी की 92 क्वेश्चन और फीमेल की जो कट ऑफ है वो आपकी 97 के समथिंग रह सकती है। ये एक एनालिसिस है जो पेपर के लेवल को देखकर और बच्चों से पूछकर और आपका नेगेटिव मार्किंग इन सब चीज़ों को करने के बाद निकाला गया है। इसमें थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है, वो आपको पहले ही बता दिया गया कि प्लस माइनस टू हो सकता है।
तो अगर आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप एक उम्मीद लगा सकते हैं कि आपका जो सिलेक्शन है वो हो सकता है। बाकी आपके आगे अब इसमें तो जो होना था वो हो गया है, आगे जो भी एग्ज़ाम हो उनकी तैयारी में अच्छे से लगे रहिए और बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार आपको मिलती रहें। Thank you.